Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो आज हम लोग कंप्यूटर में पढ़ने वाले हैं Microsoft office. ये आपको Microsoft office का लास्ट पार्ट है। इसके बाद आपका पूरी तरह से लूसेंट बुक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसमें हम लोग सारे क्वेश्चन को अच्छे से स्टडी कर लिए हैं। जितना भी एमसीक्यू क्वेश्चन दिया हुआ है सारे क्वेश्चन को हम लोग चैप्टर वाइज स्टडी किए हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। कंप्लीट वीडियो को आप अच्छे से स्टडी कर सकते हैं प्लेलिस्ट में जा करके एक लाइन से चैप्टर वाइज। तो चलिए बिना लेट के हम लोग स्टार्ट करते हैं पार्ट फोर के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से, जो है आपका, यदि आप डैश चाहते हो तो प्रिंट प्रीव्यू उपयोगी होता है। किस लिए उपयोगी होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि बेसिकली प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा यह देखने के लिए आप चाहें तो प्रिंट प्रीव्यू का उपयोग कर सकते हैं या फिर करते हैं ना कि आपका प्रिंट जो है वो कैसा दिखने वाला है प्रिंट करने के बाद, इसे देखने के लिए आप प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करते हैं। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि Microsoft office एक्सेल डॉक्यूमेंट में प्रत्येक सेल को इसके सेल एड्रेस से जाना जाता है तो होता है, क्या होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसमें बेसिकली सेल का रो और कॉलम लेवल होता है ना, ठीक है। तो इसे याद रखना है कि Microsoft office एक्सेल डॉक्यूमेंट में प्रत्येक सेल को इसके सेल एड्रेस से जाना जाता है, तो ये बेसिकली आपका सेल का रो और कॉलम लेवल होता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि ओपन, प्रिंट और सेव सभी बटन डैश स्थित होता है, कहाँ स्थित होता है या फिर क्या होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका स्टैंडर्ड टूल बार पर स्थित होता है। तो ये आपको याद रखना है कि ओपन हो गया, प्रिंट हो गया और सेव, ये सभी बटन जो है वो आपके स्टैंडर्ड टूल बार पर स्थित होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि Microsoft office वर्ड डॉक्यूमेंट का नाम डैश और टास्क बार दोनों में डिस्प्ले होता है, कहाँ पे डिस्प्ले होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि आपका टाइटल बार ना, क्या हो जाएगा, टाइटल बार और टास्क बार दोनों पर डिस्प्ले होता है। क्या Microsoft office वर्ड डॉक्यूमेंट का नाम ना कहाँ कहाँ दिखता है, टाइटल बार पर भी दिखता है और टास्क बार पे भी दिखता है ना। चलिए इसी के साथ हम आगे का क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि एक्सेल एस एक्सटेंशन का प्रयोग डैश फाइलों के लिए किया जाता है, ठीक है, किन फाइलों के लिए किया जाता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका बेसिकली एक्सेल फाइल के लिए प्रयोग किया जाता है। याद रखिए यहाँ पे एक्सेस भी दिया हुआ है, एक्सेल भी दिया हुआ है, तो आपका ये आपका डॉट एक्सेल एस जो है वो आपका एक्सटेंशन जो है वो आपका एक्सेल फाइल के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम आगे का क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि जब आप वर्ड आरंभ करते हैं तो दिखाने वाला नया डॉक्यूमेंट डैश पर आधारित होता है। किस चीज़ पर आधारित होता है? देखिए आपके पास ऑप्शन में जो दिया हुआ है ना, इसके अकॉर्डिंग आपका करेक्ट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा कि ब्लैंक डॉक्यूमेंट टेम्पलेट पर आधारित होता है ना। जब आप वर्ड आरंभ करते हैं तो दिखने वाला नया डॉक्यूमेंट जो है वो आपका ब्लैंक डॉक्यूमेंट टेम्पलेट पर आधारित होता है। चलिए इसी के साथ हम लोग आएगा क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि डैश एक प्रोफेशनली डिज़ाइन किया गया एम्प्टी डॉक्यूमेंट है, यानी कि खाली डॉक्यूमेंट है, जिसे प्रयोक्ता की ज़रूरतों के मुताबिक ढाला जाता है। यानी कि कोई आपके पास ब्लैंक डॉक्यूमेंट दिया हुआ उसको आप अपने अकॉर्डिंग ढाल सकते हैं। तो ये क्या होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाए कि ये आपका टेम्पलेट होता है ना। क्या होता है? टेम्पलेट होता है। एक टेम्पलेट प्रोफेशनली डिजाइन किया गया एम्प्टी डॉक्यूमेंट है जिसे प्रयोक्ता की ज़रूरत के मुताबिक ढाला जा सकता है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आपका C ten plus C eleven oblique twelve plus D eighteen किसका उदाहरण है। बहुत इजी क्वेश्चन है ना, अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे ना तो आप इसका करेक्ट आंसर कर सकते हैं। अगर आप नहीं भी पढ़े हैं फिर भी देखिए ये आपके पास यहाँ पे कुछ न्यूमेरिक दिया हुआ है, that means ये आपका फॉर्मूला पे आधारित हो सकता है। देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा ना कि C ten plus C eleven oblique twelve plus D eighteen जो है वो आपका फॉर्मूला का एक उदाहरण है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि वर्ड प्रोसेसिंग का कौन सा व्यू डॉक्यूमेंट में हेडर्स की हायरार्की दर्शाता है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका आउटर लाइन व्यू है ना। तो आपका वर्ड प्रोसेसिंग का आउटर लाइन व्यू जो है ना वो डॉक्यूमेंट में हेडर्स की हायरार्की को दर्शाता है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह निम्नलिखित में से कौन सा है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो आपका सेल रेंज है ना। क्या है? सेल रेंज है कि आपका वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह आपका सेल रेंज कहलाता है, फिर सेल रेंज होता है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्नलिखित में से सभी पद स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित है सिवाय, मतलब इस कौन सा ऐसा चीज़ है जिसको छोड़ के बाकी सारा चीज़ जो है वो आपका स्प्रेडशीट से संबंधित है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग वायरस डिटेक्शन है ना। वायरस डिटेक्शन को छोड़ के आपका वर्कशीट हो गया, सेल हो गया, फॉर्मूला हो गया, ये सारा आपका स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित है। संबंधित नहीं है तो वह है आपका वायरस डिटेक्शन ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को बनाने, एडिट करने, फॉर्मेटिंग करने, स्टोर करने, रिट्रीव और प्रिंट करने के लिए कुल मिलाकर एक शब्द कौन सा है। सोचिए इन सभी के लिए सिर्फ एक शब्द यूज किया जाता है ना, वो कौन सा शब्द होता है? तो वो आपका होता है वर्ड प्रोसेसिंग ना। इन सभी चीज़ों के लिए सभी का मिला करके कुल मिला करके एक शब्द यूज किया जाता है, जिसे क्या बोलते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग बोलते हैं ना। इसे याद रखिएगा, आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका I B P S P O 2012 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ना, रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि इंटरसेप्टिंग कॉलम और रो का अक्षर और अंक डैश होता है, क्या होता है? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका सेल एड्रेस होता है ना। देखिए यहाँ पे इंटरसेक्टिंग कॉलम और रो का अक्षर और अंक जो है वो आपका सेल एड्रेस होता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, उन फॉर्मों को क्या कहते हैं जिसका प्रयोग बिजनेस डाटा को रोज और कॉलमों में व्यवस्थित करने के लिए किया जाता है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ना कि इसके लिए बेसिकली स्प्रेडशीट का जो यूज़ है वो किया जाता है ना। इसी के साथ हम लोग आगे का क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि उस पीसी प्रोडक्टिविटी टूल को डैश कहते हैं जो रोज और कॉलमों में व्यवस्थित डाटा को मैनिपुलेट करता है। ठीक है, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा स्प्रेडशीट ना। देखिए स्प्रेडशीट बहुत सारे बार रिपीट हुआ है, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितना भी आपका स्प्रेडशीट से रिलेटेड क्वेश्चन है ना, उन सारे को आप याद रखिएगा ना कि उस पीसी प्रोडक्टिविटी टूल को स्प्रेडशीट कहते हैं जो रोज और कॉलमों में व्यवस्थित डाटा को मैनिपुलेट करता है। चलिए इसी के साथ हम लोग आएगा क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि एक पीसी यूनिट में मदरबोर्ड पर विभिन्न घटक समांतर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग लाइनों के सेटों से आपस में जुड़े रहते हैं, इन लाइनों को क्या कहते हैं? तो जी हाँ, इसका भी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कि इसे बेसिकली बसेस बोलते हैं ना। बहुत सारा चीज़, बहुत सारा जो होता है वो एक दूसरे से जुड़ा होता है, एक पीसी से दूसरे पीसी में मदरबोर्ड के थ्रू, तो उसे क्या बोलते हैं? बसेस बोलते हैं ना। इसे याद रखिएगा। कैसे जुड़े होता है? तो समांतर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग लाइंस के सेटों से आपस में जुड़े होते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं? बसेस बोलते हैं। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि स्टोरेज डिवाइस में मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? तो देखिए स्टोरेज डिवाइस में ना मेन फोल्डर को बेसिकली जो है वो कहते हैं रूट डायरेक्टरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूट डायरेक्टरी बोलते हैं ना। किसे? स्टोरेज डिवाइस में मेन फोल्डर को रूट डायरेक्टरी कहा जाता है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि फाइल को अक्सर डैश कहते हैं, फाइल को अक्सर क्या बोलते हैं? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ना कि फाइल को अक्सर डॉक्यूमेंट बोला जाता है ना। कहीं बोलते हैं ना जाओ मेरा डॉक्यूमेंट लेकर के आ जाओ, मतलब मेरा फाइल लेकर के आ जाओ, ऐसे हम नॉर्मल भी बोलचाल की भाषा में यूज़ करते हैं। तो फाइल को अक्सर क्या बोलते हैं? डॉक्यूमेंट कहते हैं। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन वन हो जाएगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि न्यूमेरिकल और स्टैटिकल कैलकुलेशन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सर्वाधिक उपयुक्त होगा? इसका करेक्ट आंसर बहुत इजी है, बहुत आसान है। देखिए बहुत बार हम लोग पढ़े हैं ना, स्प्रेडशीट होता है ना कि न्यूमेरिक और स्टैटिकल कैलकुलेशन करने के लिए स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सर्वाधिक उपयुक्त जो है वो होता है ना, या फिर होगा कह सकते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास के परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को डैश कहते हैं, यानी कि परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को जो है वो डाटाबेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डाटाबेस बोलते हैं। इसे याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए इसी के साथ हम लोग आएगा क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि नई स्लाइड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए नई स्लाइड के लिए हम लोग क्या करते हैं, कोई भी आपको नया स्लाइड लाना है तो उसके लिए हम लोग कंट्रोल एन करते हैं ना, कंट्रोल एन से आप नए स्लाइड जो है वो ला सकते हैं। ठीक है, ये आपका शॉर्टकट होता है ना। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल लहर का निशान क्या दर्शाता है। देखते हैं ना, इस तरह से कुछ इस तरह से ऐसे ऐसे करके निशान होता है ना, वो क्या दर्शाता है? गेस कीजिए इसका करेक्ट आंसर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो आपका स्पेलिंग में त्रुटि दिखाता है कि स्पेलिंग में क्या गलत है उस चीज़ को दिखाता है ना। प्रोग्राम में त्रुटि नहीं दिखाता है, प्रिंटिंग में त्रुटि नहीं दिखाता है, एड्रेस ब्लॉक नहीं दिखाता है। क्या दिखाता है? तो ये आपका स्पेलिंग में त्रुटि दिखाता है। अगर कोई भी स्पेलिंग आपका गलत लिखाया होगा, उसमें कोई भी एक स्पेलिंग मिस्टेक होगा तो आपको उसके नीचे जो है वो इस तरह का साइन जो है वो दिखाई देगा, तो उसे क्या बोलते हैं, स्पेलिंग्स में त्रुटि बोलते हैं ना। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि वर्ड रैप की क्या विशेषता है। तो, तो देखिए वर्ड रैप की विशेषता जो है वो आपका है कि आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देते हैं ना, तो इसे क्या बोलते हैं, वर्ड रैप बोलते हैं। इसे याद रखिएगा ना कि वर्ड रैप की विशेषता क्या है कि आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है ना। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डैश फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे बड़े मान को लौटाती है। देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो वह है आपका मैक्स ना, कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में मैक्स फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे बड़े मान को लौटाती है ना, उसे क्या बोलते हैं, मैक्स बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए इस तरह से आपका Microsoft office का लास्ट पार्ट जो है वो कंप्लीट होता है। इस तरह से हम लोग कम संपूर्ण वीडियो को अच्छे से स्टडी कर चुके हैं और ये वीडियो आपका लास्ट था। इसके बाद आपका कंप्यूटर जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट होता है। हम लोग पूरे लूसेंट के बुक को स्टडी कर चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप संपूर्ण वीडियो को अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। सारा का सारा एमसीक्यू जितना भी आपका लूसेंट बुक में उन सारे एमसीक्यू को इसमें बताया गया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like and subscribe Bright IQ.